श्री दुर्गा सब्तुशती का सात्वा ध्याय चंड और मुंड का वध ध्यान मैं मातंगी देवी का ध्यान करता हूँ वे रत्न में सिंगहासन पर बैठ कर पढ़ते वे तोते का मधुर शब्द सुन रही है उनके शरीर का वर्ण श्याम है वे अपना एक पैर कमल पर रखे हुए हैं और मस्तक पर अर्दचंद्र धारण करती हैं तथा कलहार पुष्पों की माला धारण किये मीना बजाती हैं उनके अंग में कसी वई चोली शुभा पा रही है वे लाल रंग की साड़ी पहने हाथ में शंक में पात्र लिये हुए हैं उनके वदन पर मधु का हलका हलका प्रभाव जान पड़ता है और ललाट में बीदी शुभा दे रही है रिशी कहते हैं तदनंतर शुम्ब की आग्या पाकर वे चंड मुंड आदी दैते चतुरंगणी सेना के साथ अस्त्र शस्त्रों से सुसच्जित हो चल दिये फिर गिरी राज हिमाले के सुवर्ण में उची शिखर पर पहुँच कर उन्होंने सिंग पर बैठी देवी को देखा वे मंद मंद मुस्कुरा रही थी उन्हें देखकर दैत्य लोग तत्परता से उन्हें पकड़ने का उद्योग करने लगे किसी ने धनुष्टान लिया, किसी ने तलवार समाली और कुछ लोग देवी के पास आकर खड़े हो गए तब अमिका ने उन शत्रों के प्रते बड़ा क्रोध किया उस समय क्रोध के कारण उनका मुख काला पड़ गया ललाट में भोहें टेड़ी हो गएं और वहां से तुरंत विकराल मुखी काली प्रकट होएं जो तलवार और पाश ले होए थी वे विचत्र खड़वांग धारर किये और चीते के चर्म की साड़ी पहने नर्मुंडों की माला से विपूशित थी उनके शरीर का मांस सूख गया था केवल हड्डियों का ढाचा था जिससे वे अत्यंत भयंकर जान पड़ती थी उनका मुख बहुत विशाल था जीब लपलपाने के कारण वे और भी डरामनी प्रतीत होती थी उनकी आखें वीतर को धसी हुए और कुछ लाल थी वे अपनी भयंकर गर्जना से संपूर्ण दिशाओं को गुजा रही थी बड़े बड़े दैत्यों का अवद करती हुई वे कालिका देवी बड़े वेक से दैत्यों के उस सेना पर तूट पड़ी और उन सब का भख्षन करने लगी वे पार्ष्वर रक्षकों, अंकुछधारी महावतों, योध्धाव और घंटा सहित कितने ही हाथियों को एक ही हाथ से पकड़ कर मुख में डाल लेती थी इसी प्रकार घोडे, रत और सार्थी के साथ रती सैनिकों को मुख में डाल कर वे उन्हें बड़े भयानक रूप से चबा डालती थी किसी के बाल पकड़ लेती, किसी का गला दबा देती और किसी को पैरों से कुचल डालती और किसी को छाती के धक्के से गिरा कर मार डालती थी वे अस्रों के छोड़े हुए बड़े अस्र शस्र मुख से पकड़ लेती और रोश में भर कर उनको दातों से पीस डालती थी काली ने बलवान एवं दुरात्मा दैत्यों की वह सारी सेना रौन डाली, खार डाली और कितनों को मार भगाया कोई तलवार के घाट उतारे गए, कोई खड़वान से पीटे गए और कितने ही असुर दातों के अगरभाग से कुछ ले जाकर मृत्यों को प्राप्थ हुए इस प्रकार देवी ने अस्रों की उस सारी सेना को क्षण भर में मार किराया यह देख चंड उन अत्यंत भयानक काली देवी की ओर दोड़ा तथा महा दैत्य मुंड ने भी अत्यंत भयंकर बाणों की वर्षा से तथा हजारों बार चलाएवे चक्रों से उन भयानक नेत्रों वाली देवी को आच्छा दित कर दिया वे अनेकों चक्र देवी के मुख में समाते हुए ऐसे जान पड़े मानों सूरी के बहुतेरी मंडल बादलों के उधर में प्रवेश कर रहे हों तब भयंकर गर्चना करने वाली काली ने अत्यंत रोश में भर कर विकट अटाहास किया उस समय उनके विकराल वदन के भीतर कठेंता से देखे जा सकने वाले दातों की प्रभा से वे अत्यंत उज्वल दिखाई देती थी देवी ने बहुत बड़ी तलवार हाथ में ले हुंक का उचारण करके चंड पर धावा किया और उसके केश पकड़कर उसी तलवार से उसका मस्तक काट डाला चंड को मारा गया देखकर मुण्ड भी देवी की ओर दोड़ा तब देवी ने रोश में भर कर उससे भी तलवार से घायल करके धर्ती पर सुला दिया महा पराक्रमी चंड और मुंड को मारा गया देख मरने से बची वई बाकी सेना भैसे व्याकुल हो चारू और भाग गई ततनंतर काली ने चंड और मुंड का मस्तक हाथ में ले चंडिका के पास जाकर प्रचंड अटहास करते वे कहा देवी मैंने चंड और मुंड नामक इन दो महा पश्वों को तुम्हे भीट किया है अब युद्ध यग्य में तुम शुम्ब और निशुम्ब का स्वयम ही बद करना रिशी कहते हैं वहां लाए हुए उन चंड मुंड नामक महा दैतियों को देख कर कल्यान में चंडी ने काली से मधुर्वानी में कहा देवी तुम चंड और मुंड को लेकर मेरे पास आई हो इसलिए संसार में चामुंडा के नाम से तुम्हारे ख्याती होगी इस प्रकार श्री मारकंडेय पुराण में सावनिक मनवंतर की कथा की अंतरगत देवी महात्मे में चंड मुंड वद नामक सात्मा अध्याय समाप्द हुआ ओम नमस्चंडिकाय ओम नमस्चंडिकाय ओम नमस्चंडिकाय